नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Govt Exam Study में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं मुख्य सेविका अभ्यर्थियों की। जैसा कि आपको पता होगा, काफ़ी लड़कियां, कल आपने ट्विटर किया था और उसके बाद काफ़ी लड़कियां थी कि आज आयोग जाएंगी। जैसा कि आपको पता है दोबारा से ठंड आ गई, आज मौसम भी बहुत ख़राब था, इसीलिए मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत ही ज़्यादा लड़कियाँ क्यों नहीं पहुँच पाईं। काफ़ी लड़कियों को दूर से आना था इसलिए वो शायद नहीं पहुँच पाई होंगी, लेकिन कुछ लड़कियाँ फिर भी आयोग गई और उन्होंने मुझसे लगातार कॉन्टैक्ट कर रखा था। उन्होंने बोला भी था कि मैम आप भी ज़रूर आइएगा, लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि मेरा लेखपाल में चयन हुआ है, तो लेखपाल में क्योंकि पहले ये था कि शायद ज्वाइन करूँगी कि नहीं करूँगी, लेकिन अब मुझे लखनऊ ही होम अपना मिल गया है, यहीं पे यहीं की तहसील मिल गई है, तो इसलिए मैं ज्वाइन करूँगी। तो अभी उसके लिए मेडिकल वगैरह और भी काफ़ी चीज़ें होनी है जो कि शुरू नहीं हो पाई हैं हालांकि, लेकिन अब उसको करने के चक्कर में आज मैं नहीं वहाँ जा पाई। लेकिन लड़कियों ने मुझे वीडियो भेजी थी कि क्या-क्या हुआ, उसके बाद थोड़ा वहाँ शायद कुछ प्रॉब्लम हो गई, तो लड़कियों ने ये भी बोला कि मैम आप प्लीज़ वीडियो को डिलीट कर दीजिएगा, अपलोड मत करिएगा, ठीक है। तो अब मैं अब यहाँ बताने जा रही हूँ कि हुआ क्या था, ठीक है। देखो पहली बात तो ये समझ जाओ कि आयोग में लड़कियां गई थी और जो लड़कियां सारी आई थी, चार या पांच लड़कियां शायद आई थी, और जो भी आई थी वो देखो बहुत दूर दूर की आई थी। तो मैं बार बार ये कह रही हूँ, देखो दूर दूर की लड़कियां आती हैं, आप लोग मुझे लगता है एक कॉमन ग्रुप में हर जगह जुड़े हुए हो, किसी ना किसी माध्यम से जुड़े ज़रूर हो। तो कोशिश ये करो कि इतनी दूर की लड़कियाँ जो आ रही हैं वो देखो इतनी ठंड में इतनी उसमें परेशान होकर आ रही हैं, कोशिश ये करो कि जो लखनऊ के लोग हों वो ज़्यादा अपडेट लेने जाया करो, आसपास के लोग। दूर के लोगों को आप खुद ही इतनी यूनिटी करो, देखो एक का होगा सबका भला होगा, ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ अकेला उनका होगा, सबका होगा। तो कोशिश ये करो आप लोग कि ग्रुप में जहां भी आप जुड़े हुए हो, जो यहाँ के हो, आसपास के हो, लखनऊ के, वो लोग वहां जाया करो अपडेट लेने के लिए। ये नहीं कह रही हूँ बाहर वाले बिल्कुल मत आए, लेकिन ज़्यादातर आप लोग चले आया करो, उससे क्या है देखो असुविधा भी नहीं होगी और काम भी हो जाएगा। अब आज देखो वो लोग क्या हुआ, गए, पहले तो बहुत देर तक क्योंकि कम ही लोग थे तो बार बार ये हो जा रहा था कि मत परेशान हो, आ जाएगा आ जाएगा, ऐसा करके बोला जा रहा था। फिर वो लड़कियां बोली कि नहीं हमें मिलना ही है, सचिव जी से या किसी से मेरी बात करा दीजिए। तो जब ऐसा हुआ तो बात सचिव जी से तो नहीं कराएगी, हाँ वहाँ एक इंक्वायरी ऑफिस ज़रूर है UPSSSC आयोग में, वहाँ पर वो लोग गई लड़कियाँ आयोग में, वहाँ उन्होंने इंक्वायरी की। इंक्वायरी में पूछा गया कि आप क्या क्या चीज़ चाहते हो। पहली चीज़ जो अभ्यर्थियों ने पता की वो यही थी आपकी रिवाइज आंसर की कब तक आएगी, रिजल्ट हमारा कब तक जारी होगा, डीवी हमारा कब तक होगा, और फिर उसके बाद जो कोर्ट केस था उसका भी क्या असर है ये भी पूछा उन्होंने। साथ ही साथ ये भी पूछा कि सर हमारा फाइनल रिजल्ट कब तक आ जाएगा, ये लोकसभा का जो चुनाव होने वाला है उसका तो कुछ हमारी भर्ती पे असर नहीं हो जाएगा। ये सारी चीज़ें उन्होंने पूछी, वही मैं आपको बताने जा रही हूँ, उसको ध्यान से सुन लेना। पहले तो जो चीज़ है रिवाइज आंसर की, देखो तो उसके लिए उन्होंने थोड़ा सा शायद अगर आप में से किसी की बात होती हो तो पता भी चल जाएगा, थोड़ा सा वहाँ पे आयोग के जो जो भी इंक्वायरी में बताने वाले थे, उन्होंने थोड़ा सा लड़कियों को बोला भी कि आपकी ये भर्ती शायद बहुत टाइम से और पूरी तरह से संपन्न हो जाती अगर आप लोगों ने इतने ढेर सारे ऑब्जेक्शन ना डाले होते। ठीक है, आयोग ने ऐसा बोला उन लड़कियों से कि आपका देखो सब काम जैसा हुआ, एग्जाम दिया, खट से आपकी आंसर की आई, लेकिन उसके बाद इतने सारे ऑब्जेक्शन रेज हो गए उस पर, इसी वजह से आपकी रिवाइज आंसर की अब डालने में टाइम हो रहा है। अगर आपने शायद दो तीन डाले होते ऑब्जेक्शन तो फटाफट आपको रिवाइज आंसर की मिल जाती और आप अपना आगे जो भी था प्रोसेस हो जाता, लेकिन इतनी ढेर सारी ऑब्जेक्शन आपने डाल दी, इसकी वजह से रिवाइज आंसर की पब्लिश होने में, अपलोड होने में डिले हो रहा है। लेकिन एक खुशी की बात पता चली, वो क्या खुशी थी? वो खुशी की बात ये थी कि आपकी रिवाइज आंसर की जो है ना वो बनकर तैयार है इस समय। ठीक है, ये बनकर तैयार है, सिर्फ इसे क्या होना है, अपलोड होना है। तो अपलोड के लिए देखो उन्होंने ये नहीं कहा है कल हो जाएगी परसों हो जाएगी, उन्होंने ये बोला है फरवरी में, फरवरी में उन्होंने यही बोला है कि फरवरी में आपको वेट करना है, ये कभी भी अपलोड की जा सकती है। ठीक है, तो रिवाइज आंसर की अब आप लोग देखो फरवरी में, इसी मंथ में आपके ये कभी भी अपलोड की जा सकती है, ये उन्होंने बोला। उन्होंने कोई डेट कोई दिन कुछ नहीं दिया, किसी भी दिन नहीं दिया कि आप दस में आ जाओ, पंद्रह दिन बाद आ जाएगी, ऐसा कुछ नहीं। उन्होंने कहा बन चुकी है, बनकर तैयार है और फरवरी महीने में ही ये क्या होगी, आपकी अपलोड भी कर दी जाएगी। ठीक है, अब आगे सुन लो, रिजल्ट की अगर बात करें तो देखो अगर हम माने तो फरवरी में अगर आ जाती है आपकी रिवाइज आंसर की तो रिजल्ट क्या हो जाएगा आपका, डीवी के लिए बहुत जल्दी ही आ जाएगा। तीसरी बात जो आप बार बार पूछते हो कि लोकसभा चुनाव का, तो देखो इसका कोई असर इस पे नहीं पड़ेगा। जब चुनाव होते हैं ना तो नई वैकेंसी नहीं जारी कर सकते हैं, क्योंकि नई वैकेंसी जारी करने का मतलब होता है आप जनता को क्या कर रहे हो, लुभा रहे हो। तो आचार संहिता लागू होने के बाद कोई भी पार्टी ये कोई काम ऐसा नहीं कर सकती जिससे उसको वोट में फायदा हो। उस समय आप कोई वैकेंसी नहीं जारी कर सकते। हाँ, जो पुरानी है उनको कंप्लीट कभी भी कर सकते हो। तो ये पुरानी वैकेंसी है, ये आपकी कंप्लीट कराई जा सकती है, इसमें चुनाव से कोई भी इंटरफेरेंस नहीं रहेगा। ठीक है, अब देखो ये समझ में आपको आ गया कि रिवाइज आंसर की आपकी तैयार है, फरवरी में आपको वेट करना है, आपका जो रिवाइज आंसर की कभी भी अपलोड हो जाएगी। अब बात कर लें पंद्रह फरवरी की, बहुत से अभ्यर्थी इसके लिए भी कहते हैं कि मैम अपने चैनल पे आप लोगों को बोलिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियां पंद्रह को आएँ। तो देखो मैं तो हमेशा कहती हूँ ज़्यादा लोग जाओगे, ज़्यादा लोग अपनी बातें रखोगे तो शायद बातें ज़्यादा सुनी जाएंगी। दूसरी चीज़ ये है, जो अब उसमें से कोई कई लड़कियां हैं जो मुझे पता है यूपी पुलिस कांस्टेबल का उनका सत्रह और अट्ठारह को पेपर है। तो देखो जिसका पेपर है उसको तो मैं नहीं कहूंगी कि अपना पेपर छोड़ के आप आ जाओ, मत आओ, लेकिन सबका नहीं होगा, जिसका भी हो नहीं आपको पॉसिबल हो अगर आना तो प्लीज़ आओ और इसको क्या करो, इसमें ज्वाइन करके ज़्यादा से ज़्यादा इसको क्या करो, सक्सेसफुल बनाओ। ठीक है, देखो आपकी ही चीज़ है, आप जितनी जल्दी इसमें कर लोगे, प्रेशर दोगे, उतनी जल्दी आपका काम हो जाएगा। और मैं सच में ये चाहती हूँ कि जल्दी से जल्दी आपकी चीज़ें प्रॉपर पूरी हो और क्या हो और आप सबका सिलेक्शन हो और जल्दी से जल्दी मुझे खूब मिठाइयाँ खाने को मिलें। तो बस चैनल पर नए हो के सब्सक्राइब जरूर करना। और देखो आगे के लिए हमेशा तैयार रहना, आगे हमेशा अपनी पढ़ाई करते रहना, कि मैं भी आपको पता है कि हमेशा आगे पढ़ती रहती हूँ, तो आपको भी हमेशा यही बोलूँ कि आप भी पढ़ाई ज़रूर हमेशा करते रहना, ठीक है। चलो thank you, all the best. और चैनल पे नए हो गए तो SUBSCRIBE जरूर कर लेना, जो भी अपडेट होगी मैं बता दूंगी आपको। और कोई QUERY हो तो COMMENT सेक्शन में पूछ सकते हो। और जिनका यूपी पुलिस में एग्जाम है, भाई बहुत अच्छे से पढ़ाई करो, कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा है लेकिन पदों की संख्या भी बहुत ज़्यादा है। धन्यवाद।